स्टॉरी गाइज मुझे नहीं पता था कि तुम लोगों में ऐसा कुछ रिच्वल होता है हाँ प्रिये तो करना चाहिए हम हमेशा खाने से पहले अल्ला ताला से प्रेक करते हैं येस रिच्वल नहीं स्पिरिच्वल हम ही पहले भगवान को भोग आपर करते हैं कान का फॉर्म पर्सनल है अगर वो कानों से सुन सकते हैं तो मुझे खा भी सकते हैं उनके कान और मुझे दोनों है शाणिनी तुम प्रे नहीं कलती है खाना खाने से पले नई लेकिन मेरे चाचा ने एक बार कहा था कि हमको वो गौड ओफूड को और फार्मर्स को थांकी बोलना है चाहिए यू मीन अन्यपुर्ण देवी वाट? गौड ओफूड? येस हमें उनने थांक करना चाहिए और साथने फार्मर्स को भी बट आई बिलीव इन बॉर्टरिंग दो रोट्स देखो हम अमें शक क्रियेशन को तो अप्रिशेट करते ही हैं लेके हम क्रियेटर होना अप्रिशेट करना भूल जाते हैं अभी सोचो पानी ना हो हवा ना हो उपजाओ मिट्टी या धर्ती माना हो तो फार्मर क्या कर लेगा? So I believe that we should be thanking the Creator, the Lord who is providing us with all the basic necessities Point अब तुम किस किस को थैंक करेगा? मैंसे भी तुमारे तेतिस करो तो देवी देपता है बताओ किस किस को थैंक करेगा तुम और शांडी तुम बताओ तुम किस गॉद को मानता है? मैंसे किसी को निमानती लेकिन I think Shiva is a big God See, I am very sorry अब आपने वो बड़े भगवान का स्टोरी तो सुना होगा ना जहां वो अपनी मरी हुई वाइफ को शोल्डर पर लेकर पूरे इंडिया का चक्का लगा रहा है अब तुम मुझे बताओ जो गॉद अपनी वाइफ के मनने पर ऐसे कॉमन मैन की तरह होता है वो गॉड हो सकता है क्या अच्छा अच्छा मेभी, I don't know much about this story but he is very famous and नौर्प में तो राम जी भी बड़ फेमस है ना उनका स्टोरी तो तुमको पता होगा ना सबको पता है उनकी वाइफ को रावल ले गया था हाँ पता है अब तुम मुझे बताओ वो गॉड है वो अपनी वाइफ को भी अकेला नहीं बचा के ला सकता उसको अपनी वाइफ को बचाने के लिए भी वानर सेना की हेल्प चाहिए और उस वानरों को भी तुम पूसता है I am sorry और गीता तुम तुम कृष्णी को मानती हूँ और वो तो हर लड़की के साथ रास भीला कलते रहते थे ऐसा कैसा करक्टर है गॉड का जैसे हर लड़की से प्यार हो जाता है और वो खुड ड़के अपना जनमिसान चोड़कर चले गए थे गॉड को कभी डर लगता है क्या और जिसे खुड दर लग रहा है वो तुम लग की हल्प कैसे करेगा शिट यार इस तो कॉम्पलिकेट इन उन्फूजिंग इस कंफूजिंग विगाज वर फॉल्ल दर रॉंग पाफ इस बरी ब्यूटिफुल और सेक्रेट आइवल शो यू दर राइट पाफ इनाफ आसिफा, I know what you're trying to do अन्शालिनी, कुछ भी confusing नहीं है और वाट दे प्रॉब्लम इस कि तुझे पता ही नहीं है क्योंकि तुन्हें आज तक शास्त्र ही नहीं पड़े है तो पता कैसे चलेगा, कि क्या सही है और क्या गलत जन्म कर्मचा मे दिव्यम एवं योबेती तक्वता जक्तवा देहम पुनर जन्मा नैती मामेती सो अर्जुना भगवान के लीलाओं को समझना इतना आसान नहीं है उसके ये शास्त्रों का अध्यन करना पड़ता है और वो भी एक प्रमानेक गुरू के अंडर रहके उनकी शरण लेके अब अगर तुमने शास्त्र पड़े होते तो तुमको ये पता होता कि शिवजी ने जो इमोशन्स उसमें दिखायते हैं वो शोक नहीं विरह था विरह विरह? दोनों सेम नहीं होते क्या? लेकिन वहीं रामायन देखते देखते जो आसू निकले न वो विरह है विरह और ऐसे विरह से हमारा भगवान की प्रती प्रेम बढ़ता है तो जिस तरह से शिवजी ने विरह को दिखाया था उसी तरह राम जी भी सीता मया के जानने के बाद विरह में बटकते हुए लिए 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 और यही नहीं, सीता देवी इतनी प्योर है ना कि उन्हें राम जी के लावा कोई अच्छ भी नहीं कर सकता था रावन जिनको लेके गया था वो छाया सीता देवी थी असली सीता देवी तो अगनी में समा गई थी और वो अगनी परिक्षा के वक्त बहार आई थी और असे पाप मुखिया बोल रही थी? भगवान राम को अपने पत्मी को बचाने के लिए वानरों के मतद लेनी पड़ी थी आई मिन गॉड इस वाल पावफुल, राइट? हाँ, अमिन वो अकेले भी तो मार सकते थे ना यार शालिनी, अगर तुने कभी रमायन पड़ी होती तो तुझे पता होता जब खर और दूशन आये थे अपने 15,000 ऐसे दानवों के साथ जो इंसान को खा जाते थे उन सब के साथ राम जी ने अकेले बिना किसी की हेल्प के उन सब के चितरे उड़ा दिये थे अब ऐसे राम के लिए रावन को मारना मुश्किल है क्या? हाँ लेकिन बाद में वानरो के हल्प क्यों ली? उनको अपनी सेवा में लगाने के लिए, उनकी ग्लोरीस बढ़ाने के लिए अरे उन्होंने तो एक छोटी सी गिलैरी तक को अपनी सेवा में लगा लिया था वाट? कभी पड़ा हो तो पता हो ना? खेर और हम हनुमान जी की पूजा इसलिए करते हैं क्योंकि भगवान तक पहुशने का रास्ता उनके भगतों की सेवा है जब भगवान देखते हैं कि मेरे भगतों का गुडगान हो रहा है या कोई सेवा कर रहा है तो वो बहुत खुश होते हैं जैसे मैं तेरी मॉम के सामने अगर तेरी तारीफ करूँ तो वो खुश होती है ना? पॉइंट इसी तरह भगवान हमसे खुश होते हैं जब हम उनके भगतों की सेवा करते हैं पूजा करते हैं और रही बात 33 करोर देवी देवता की आसे भांग तुम मुझे ये बता What is your favorite genre in movies? Psychological failure और शालमी देवी? Romantic and comedy Exactly जैसे हर किसी का अपने nature के अकॉर्डिंग फेवरेट जॉनर होता है वैसे ही भगवान ने हर किसी की nature के अकॉर्डिंग व्यक्ति के लिए उसके nature के अनुसार वेद और पुरान दिये और उन्ही पुरानों को फॉलो करके लोग अपनी देवी देवता की तरफ अट्राक्ट होते हैं और ये सभी देवी देवता भगवान की ही सेवा कर रहे हैं जैसे रोश्णी की देवता सूर्य देव हवा की देवता वायू देव बारिश के देवता इंद्र देव जैसे एक सरकार चलाने के लिए इतनी सारी पोजिशन्स होती है वैसे ही इस पूरे ब्रहमांट को चलाने के लिए अलग-अलग देवी देवताओं की ज़रुरत पड़ती है तो मतलब वो अपनी पोजीशन का मिस्यूज करेंगे किसी भी लड़की के साथ कुछ भी करेंगे रास लीला करेंगे टॉप इट आसिफा, now you're crossing the line तुझे पता ही क्या है क्रिशन के बारे में जो लोग बोलते हैं कि क्रिशन करें तो रास लीला है हम करें तो क्रेक्टर धीला है उनको बोलो पहले भागवतम पढ़ ले ठीक रास लीला से पहले भगवान ने गोवर्दन उठाय था उनको बोलो पहले जाके गोवर्दन परवत उठाय तैदा होते ही पूतना को मारा था, बच्चे से एक मच्छर नी मारा जाता वेनी वो स्क्रॉलिंग मुख में ब्रहमांट दिखा दिया था तो अपने मुँ में अपना ये होस्तेली दिखा दे आसिफा क्या तुम जानते हो द्वारका में भगवान शिरी कृष्णा की 16,108 रानिया थी और सबके अलग-अलग महल थे और हर एक महल में शिरी कृष्णा सब के साथ होते थे एक ही समय पर रोज सारी रानिया कृष्णा से खुश थी और उन सब की जरूरते कृष्णा पूरी करते थे क्या किसी नॉर्मल से इंसान के लिए ये सब संभव है? आज के टाइम पे तो एक ही नहीं समलती लेकिन उस टाइम सारी रानिया एक दूसरी के साथ खुश थी और उन्हें खुश क्रिश्णा रखते थे क्यों? क्योंकि वो भगवान है और रही बात ब्रच की गोपियों के साथ रास दिला करने की तो इतना जान लो कि रास दिला के टाइम पर करोडो गोपियां थी और क्रिश्णा पूरे टाइम हर एक गोपि के साथ मौझू थे और उनके साथ डांस कर रही थे एक टाइम पर करोडो गोपियों के साथ ये सब बहुट दीब दिला है और ये सब तभी पता चलेगी जब साधूं के संग में रहे के शास्त्रों को पढ़ा जाएगा हवा में तीर चलाने से या सुनी-सुनाई बातों पर यकीन करने से कुछ नहीं हो लगा और रही बात अपने भक्तों को बचाने की तो भग्वान ने तो अपने भक्त परीक्षित महाराज को गर्ब में बचाया पांच साल के प्रहलाद महाराज के लिए नर्सिंग अवतार लेकर आए और उनको बचाया यहां तक ही हो अपने गुरुदेव सांधी पानी मुरी की बेटे को मरने के बाद वापस लाए और उनको जिन्दा किया I'm really impressed यार Hindu होते वे भी मुझे facts बता ही नहीं थे मेरे parents नहीं मुझे कभी इन सब चीजों के बार में बताया ही नहीं हां, parents ही तो गलती है लेकिन हम भी तो मही कर रहे हैं जो अनों नहीं किया We're not learning about our culture, not reading रमायर, महभारत और भगवनीदा आजकल तो यह सब कुछ read करना बहुत easy भी है and everything is available on our phones and the problem is that we don't want to learn और इसलिए हमें कोई कुछ भी बोलता है और हम उसे मान लेते हैं और अपने belief को change करने के लिए ready हो जाते है actually मैं पता है किसी का heart transform करना है तो प्यार से करो ज्यान से करो पैसे और तलवार से नहीं और अब बारी आपकी है अगर आप ही चाहते हैं कि कोई एडा गेडा नत्त्य गेडा आप करें